Hello everyone, good morning. एक बार फिर से आप सभी का welcome है आपके अपने इस चैनल पे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो पीजी के एडमिशन होने हैं उनकी कितनी मेरिट लिस्ट यहाँ पर निकलेगी, साथ ही साथ इसके जो एडमिशन है वो कब से स्टार्ट होंगे, कितनी सीटें हैं, इनके बारे में यहाँ पे एक आर्टिकल के माध्यम से काफ़ी चीज़ें क्लियर हुई है। हालांकि देखिए, इनका जो वेबिनार हुआ था उसमें पीजी के कोर्सेज़ के लिए बात की गई थी, बट मेरे को टाइम नहीं मिल पाया और मैंने ध्यान नहीं दिया था उस चीज़ पे, इसलिए मैं आप लोगों तक वो वीडियो नहीं पहुंचा पाया था। बट आज जो है यहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन सामने निकल के आ गया है उन्हीं सोर्सेज से। सो मैंने सोचा वीडियो बना के आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दिया जाए। तो आप लोग वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे जो भी अपडेट रहे मैं आप लोगों को वीडियोज़ के माध्यम से पहुँचाता रहूँ। सो यहाँ पर आप लोग देखिए, DU PG दाखिले के लिए दो अलग अलग मेरिट होगी जारी। जी हाँ गाइज, अलग अलग मेरिट जारी होगी तो कैसे होगी वो अभी हम लोग समझ लेते हैं। दिल्ली विश्वविद्यालय के 77 पीजी कोर्सेज़ की 13,500 सीटों पर दाखिले के लिए दो अलग अलग मेरिट जारी होगी। अब इसमें एक मेरिट तो वो होगी, ठीक है, इसमें एक मेरिट लिस्ट तो जो है आपकी वो होने वाली है जो कि ड्यू के जो स्टूडेंट है प्लस में जो बाहर के स्टूडेंट है, आउट ऑफ ड्यू के जो स्टूडेंट है उनकी यहाँ पर बात की जाएगी, ठीक है, उनका एक मेरिट लिस्ट जारी होगा। एक मेरिट लिस्ट जो है केवल और केवल जो ड्यू के स्टूडेंट है उनके लिए जारी होगा। तो ये जो एक प्रोसेस है इसके लिए यहाँ पर दिल्ली यूनिवर्सिटी अपने को जो इसका पोर्टल स्टार्ट होगा तब जो है सारी चीज़ें क्लियर करने वाली है कि किस बेस पे तो उनका एडमिशन होगा जो कि केवल दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है, और किस बेस पे उनका जो है यहाँ पर कॉमन होने वाला है, मतलब कॉमन लिस्ट निकलने वाली है। तो दोनों चीज़ें अपने को क्लियर होने वाली है उस नोटिस से, इससे आपको उतना ज़्यादा क्लियर नहीं होने वाला है, ठीक है। इसमें एक मेरिट लिस्ट ड्यू और बाहरी विश्वविद्यालयों के छात्रों के CUET score के आधार पर संयुक्त मेरिट लिस्ट जारी होगी। जी हाँ, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक लिस्ट जो है, एक तो ड्यू वाले जो स्टूडेंट होंगे उनके लिए और बाहर के जो स्टूडेंट है उन दोनों के लिए, ठीक है। तो बाहर के तो जो स्टूडेंट है उनका CUET score card के आधार पर एक संयुक्त यानी कि मिक्स जो लिस्ट है वो जारी होगी, जबकि दूसरी मेरिट लिस्ट केवल ड्यू के छात्रों के लिए जारी होने वाली है, ठीक है। ड्यू के छात्रों के लिए यहाँ पर जारी होने वाली है, मतलब जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के पहले से स्टूडेंट है उनके लिए यहाँ पर जारी होगी, और एक जो है उनके लिए जो ड्यू के मतलब ड्यू के है प्लस जो बाहर के है जिन्होंने CUET दिया है उनकी लिस्ट यहाँ पर जारी होगी। तो दो लिस्ट यहाँ पर जारी होने वाली है। क्लियर हुआ आपको? अब देखिए यहाँ पे आगे और क्या लिखा हुआ है, ये प्रत्येक कोर्स के लिए अलग अलग जो है जारी होगी, यानी कि लिस्ट तो भाई अलग अलग ये आएगी, political science की अलग होगी, हिंदी की अलग होगी, हिस्ट्री के लिए अलग होगी। मालूम हो कि ड्यू के पीजी कोर्सेज में इस बार दाखिले CUET score के आधार पे होने वाले हैं, ये तो खैर क्लियर है ही। उसके आगे यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, ड्यू के जो है 58 विभागों में 77 पीजी प्रोग्राम की 13,500 सीटें हैं, यानी कि टोटल जो सीट है वो कितनी है, 13,500 यहाँ पर सीटें रखी गई है। ये सभी कोर्सेज़ के लिए फ़िलहाल, और आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा किस कोर्स में कितनी सीटें हैं, कैटेगरी में कितनी सीटें हैं, सब कुछ दिया हुआ है वेबसाइट पे। इसमें NCBEB यानी कि non collegiate women education board की जो सीटें हैं, NCBEB वाली की जो सीटें हैं वो भी इसमें शामिल है। ड्यू में इस बार नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की ओर से आयोजित कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के माध्यम से प्राप्त अंकों के आधार पर दाखिले लेने का फैसला लिया गया है। खैर ये तो है ही कि यानी कि जो आपका स्कोर होगा CUET का उसी के आधार पर होगा। सभी पीजी कोर्सेज में दाखिले कॉमन सीट एलोकेशन सिस्टम से के आधार पे होंगे, यानी कि ये जो कॉमन सीट एलोकेशन होगा ये उस पोर्टल के माध्यम से होगा। सो CS जो पोर्टल होगा उसी के माध्यम से होगा। फिलहाल वो ओपन नहीं हुआ है, उसके बारे में भी बात करी गई है, तो मैं समझाऊंगा आपको भी बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको उस पोर्टल पे पंजीकरण यहाँ यानी कि रजिस्टर करना होगा, उसी के आधार पे जो है आपको यहाँ पर सीट आवंटन प्रणाली में प्रत्येक प्रोग्राम के लिए अलग अलग सूची यानी कि लिस्ट जारी यहाँ पर होने वाली है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, मेरिट लिस्ट की दो श्रेणियाँ होगी। ये खैर हमने देख लिया कि दो जो है यहाँ पे लिस्टें आपकी निकलने वाली है, उन्हीं के आधार पे आपका होने वाला है। अब देखिए यहाँ पे एक और यहाँ पे दिया हुआ है पीजी में रजिस्ट्रेशन के लिए आपको इंतज़ार यहाँ पर करना पड़ेगा। ड्यू के पीजी कोर्सेज में दाखिले के लिए पंजीकरण यानी कि रजिस्ट्रेशन व प्रवेश प्रक्रिया अभी शुरू नहीं हुई है। अभी पंजीकरण यानी कि रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया के लिए छात्रों को इंतज़ार करना होगा। जी हाँ बिल्कुल, जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि अभी स्टार्ट नहीं होगा आपका, क्योंकि टाइम यहाँ पर लगेगा। ऐसी संभावना है कि जुलाई के दूसरे सप्ताह के बाद ही पंजीकरण की प्रक्रिया शुरू होगी, ठीक है। इससे पहले इस साल शुरू किए गए 3 नए बीटेक प्रोग्राम में प्रवेश के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। आप लोगों का, ठीक है, मैं क्लियर कर देता हूँ। अब आप लोगों का यहाँ पर जो एडमिशन का प्रोसेस है वो जो है आपका 15 से 20 जुलाई के बाद ही स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि इससे पहले जो है आपको नहीं देखने को मिलेगा। Because इनकी कंडीशन ये है कि पहले आप लोगों का जो CUET का जो आपका एंट्रेंस जो हुआ था उसका जो स्कोर कार्ड है वो जब आएगा उसके बाद ही ये लोग अपना प्रोसेस स्टार्ट करेंगे, उससे पहले बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं करने वाले हैं। तो आप लोगों को फ़िलहाल इंतज़ार करना है, ड्यू के एडमिशन स्टार्ट होने में वक्त है, टाइम आपका यहाँ पर लगने वाला है। अब आपको इतना ज़रूर क्लियर हो गया होगा कितनी सीटें हैं, ठीक है, टोटल कितनी सीटें हैं, उसमें NCBEB भी शामिल है, कितने कोर्सेस है, कब से स्टार्ट होने वाला है, कैसे लिस्टें निकलेगी, ये जो चीज़ें हैं I think आपको क्लियर हो गई होगी। तो होपफुली आज का वीडियो आप सभी के लिए यूज़फुल रहा होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। बाकी अगर आपको इस यूनिवर्सिटी से रिलेटेड कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। शुक्रिया आप सभी का ये वीडियो देखने के लिए।